हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, उनके लिए यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर है। महंगाई भत्ता डीए और डीएनएस अलाउंस, आपका जो महंगाई राहत भत्ता डीआर है जो पेंशनर के लिए है, उसमें वृद्धि है वो छियालीस परसेंट, जो कि अब तक बयालीस परसेंट मिल रहा था, छियालीस परसेंट होने की अब बड़ी अपडेट आ चुकी है। और किस सैलरी के साथ आपका आएगा और बोनस के साथ अनाउंस होगा क्या, बोनस भी आएगा क्या, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। हालांकि बोनस के ऊपर हमें एक अलग से वीडियो लेकर आने वाले हैं पूरा, जिसके अंदर हम बताएंगे कि किस हिसाब से बोनस यहाँ पर मिलता है और जो न्यू ज्वाइनिंग है क्या उनको बोनस मिलेगा और मिलेगा तो किस हिसाब से उनको मिलेगा। तो उस वीडियो का आप वेट ज़रूर करें, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जैसे आए नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो अब हम यहाँ पर बात करें कि एक जुलाई से आपका जो डीए है वो इंक्रीज होगा और चार परसेंट इंक्रीज होगा, जो कि कंफर्म हो चुका है। अब किस हिसाब से कंफर्म होता है आपको बता दूं कि जिस महीने का होता है डीए वो लास्ट वाले दिन है, उसकी जो रिपोर्ट है वो आपकी आती है बाज़ार की, उसके आधार पे यहाँ पर आपका जो डीए है वो बढ़ता है। तो वो रिपोर्ट है वो हर महीने के लास्ट में आती है, यानी कि आपका जून महीने की जुलाई के लास्ट में आती है। तो वो इस हिसाब से जुलाई के लास्ट में उसकी अपडेट है वो आ चुकी है और अब यहाँ पर फिक्स हो गया है कि आपका डीएनएस अलाउंस है वो फोर्टी सिक्स परसेंट ही मिलेगा। बट मिलेगा कब, ये चीज़ भी आपकी मेन तौर पे है। अब केंद्रीय कर्मचारियों को मैं बताऊंगा और उसके साथ साथ राज्य कर्मचारी हैं वो अपना आइडिया लगा लें कि आपका स्टेट है वो जो केंद्र का जो डीए है वो घोषणा करने के बाद में कितने दिन बाद में देता है, छः महीने बाद देता है, या फिर जैसे कि राजस्थान की बात करें तो दूसरे दिन ही दे देता है, या फिर उसी दिन अनाउंस कर देता है वो जिस दिन सेंटर अनाउंस करता है। तो अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग कंडीशन है। काफ़ी लोग छः महीने, दस महीने, बारह महीने तक वेट करवाते हैं, उसके बाद देते हैं। हालांकि आपको जो एरियर है वो एक जुलाई से मिलेगा। एक जुलाई से जो भी आपका महंगाई भत्ता बनता है उसका एरियर के तौर पे आपको भुगतान है वो करेगा, और उ-, जब भी करेगा वो एक जुलाई से काउंट उसको करेगा। बट अनाउंस कब होगा और मिलेगा कब, इस चीज़ पर चर्चा करेंगे। और जो अपडेट है, जो बयालीस परसेंट की अपडेट जो कंफर्म हुई है वो भी हम दिखा देंगे आपको। बट मैं तौर पे आपको मिलने की बात करें तो एक तो जो एक जनवरी पे बढ़ता है आपको पता है, और एक एक जुलाई पे बढ़ता है। तो एक जनवरी पे जो बढ़ता है वो मार्च में होली के तकरीबन यहाँ पर अनाउंस होता है, होली के तकरीबन मार्च में या फिर अप्रैल में। तो वो अप्रैल की सैलरी में लगभग लगभग का है वो जो है तीस अप्रैल को जो सैलरी आती है उसमें जो है वो एक जनवरी वाला डीए है वो आ जाता है एरियर के साथ एक जनवरी से, सेंट्रल गवर्नमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। इसी प्रकार अगर जुलाई की बात करें, एक जुलाई को जो लगना होता है, ये जो आपका महंगाई भत्ता है ये आपका अनाउंस होता है सितंबर महीने में, सितंबर महीने में, सितंबर मिड तक। अगर जैसे कि पंद्रह सितंबर से पहले हो जाएगा तो आपको सितंबर तीस सितंबर को जो सैलरी आएगी उसमें मिल जाएगा। अगर पंद्रह से बीस सितंबर के बाद में होता है, क्योंकि फिर अलग-अलग डिपार्टमेंट नोटिस निकालते हैं इस अपने हिसाब से, फिर सैलरी में काउंट होता है, उसमें थोड़ा सा प्रोसेस दस पंद्रह दिन उनको टाइम चाहिए होता है। तो अगर जैसे कि पंद्रह सितंबर के बाद में आपका अनाउंस होता है तो आपका जो है वो डीए वो इकतीस अक्टूबर वाली जो सैलरी है उसके अंदर आपको मिलेगा। ये है आपका प्रोसीजर जो कि अब मैंने आपको बता दिया सितंबर महीने में अनाउंस होगा। अब मिलेगा अक्टूबर की सैलरी में या फिर सितंबर की, वो डिपेंड करता है कि सितंबर में कब अनाउंस होगा, जो कि इसी महीने के मिड तक आपका पता लग जाएगी कैबिनेट की मीटिंग कब है, उसी के अंदर अनाउंस होता है, कैबिनेट की जो मीटिंग होती है उसके अंदर। अब दूसरी चीज़ है बोनस को लेकर हम बता दें कि बोनस को क्या अपडेट है। तो दोस्तों बोनस और डीए लगभग एक साथ अनाउंस होते हैं। हालांकि पिछली बार जो रेलवे कर्मचारियों का बोनस है वो अनाउंस नहीं हुआ था, बाद में हुआ था, जो नेक्स्ट कैबिनेट मीटिंग थी उसमें हुआ था। बट दीपावली से दुर्गा पूजा जो होती है उससे पहले पहले बोनस है वो सबको मिल जाता है और जो अनाउंस है वो भी रेलवे कर देता है, जो कि अठहत्तर दिन का बोनस देते हैं, सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये बोनस देते हैं। उसके ऊपर हम अलग से चर्चा करेंगे। तो वो भी आपका अनाउंस है वो सितंबर में ही होने के चांसेस हैं। अगर सितंबर में नहीं होता तो अक्टूबर में वो आपका अनाउंस होगा, क्योंकि इस बार दीपावली है वो नवंबर में है। पिछली बार अक्टूबर में दीपावली थी तो सितंबर में अनाउंस हुआ था लास्ट में जाके, और जो दुर्गा पूजा से जस्ट दो तीन दिन पहले हुआ था अनाउंस। और जैसे क्योंकि काउंटिंग वो पहले ही शुरू हो जाती है, अगले महीने से सितंबर से आपकी जो काउंटिंग है वो आपका जो डीआरएम ऑफिस है या फिर आपके जो जोन है वो काउंटिंग करना शुरू कर देंगे कि बोनस के जो एलिजिबल एम्प्लॉय है वो कितने हैं, कितना पैसा इनको चाहिए, कितना क्या कुछ करना है, वो सब चीज़ें क्लियर होनी है वो अगले महीने हो जाएंगी। उसके ऊपर भी हम अपडेट बना देंगे जैसे ही आएगा। अब हम देख लेते हैं एक बार जो यहाँ पर आपका जो बढ़ा है कि कितना परसेंट बढ़ेगा, क्या अपडेट है वो देख लेते हैं। तो जो मई का सूचकांक था आपको बताया था हमने 30 जून को जो वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि आपका 45.58% है वो डीए आपका बन रहा था मई में। अब जो जून का जो सूचकांक आया उसमें 136.4 या कि यानी कि आपकी लगभग एक पॉइंट आपकी जो है सात, एक पॉइंट सात पॉइंट की वृद्धि हुई है। और उसके बाद में जो आपका काउंटिंग करते हैं तो आपका डीए बनता है 46.24%, 46.2% तो आपका एक रेशियो के हिसाब से दिया जाता है, तो यानी कि 46% डीए है वो आपको दिया जाएगा, जो कि यहाँ पर आंकड़े निकल कर आ रहे हैं उसके हिसाब से। उसके बाद में ये न्यूज़ में भी ये चीज़ें आ चुकी हैं, डीए में चार परसेंट, परसेंट की बढ़ोतरी है वो तय हो चुकी है। अभी बयालीस परसेंट महंगाई भत्ता मिल रहा है, जुलाई से छियालीस परसेंट हो जाएगा। जुलाई से महंगाई भत्ता डीए में चार फीसदी की बढ़ोतरी तय हो गई है। इस बढ़ोतरी के बाद डीए में छियालीस परसेंट हो जाएगा जो जुलाई महीने से देय होगा। इसका एक करोड़ से अधिक केंद्रीय व राज्य कर्मियों तथा पेंशनर को लाभ होगा। वेतन एवं पेंशन निर्धारण के आधार पर एजी ब्रदरहुड के पूर्व अध्यक्ष हरिशंकर त्रिपाठी के अनुसार जुलाई 2022 में औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता सूचकांक तीन सौ चौहत्तर अंक रहा। इसके बाद अगस्त सितंबर पूरा इन्होंने बताया है तीन सौ अट्ठासी यहाँ पर रहा है मई में। और इसके बाद में बारह महीने का औसत निकालें तो तीन सौ बयासी अंक हो गया था, जिसमें 46.23% जो कि मैंने आपको बताया था महंगाई भत्ता आपका बनता है। नियमानुसार न्यूनतम महंगाई भत्ता पूर्णांक है वो देय होता है, तो यानी कि 46% डीए है वो देय होगा। अभी 42% डीए मिल रहा है। इस तरह डीए में चार फीसदी की बढ़ोतरी है वो तय हो चुकी है। तो कब मिलेगा, क्या मिलेगा वो मैंने आपको बता दिया है। बाकी आप नीचे कमेंट करें कोई भी आपको डाउट हो तो, और जैसे ही कोई और अपडेट आता है तो हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।